हेलो हाय जय जिनेंद्र, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं जो कि गुजरात और महाराष्ट्र दोनों ही जगह बहुत प्रसिद्ध है और उसका नाम है shrikhand. आपने देखा ही होगा अमूल shrikhand बाज़ार में मिलता है, बट उससे कहीं गुना ज़्यादा टेस्टी हम आज यहाँ पे बनाएंगे। गारंटी है कि उससे कहीं गुना ज़्यादा अच्छा बनेगा। चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाया जाता है। बहुत सरल है, बहुत सिंपल है, ना तो गैस चाहिए और ना ही बहुत सारे ingredients. बस जो भी चाहिए वो यहाँ स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं और ये हर घर में मौजूद होते हैं। इस ramzan कोई भी फेस्टिवल या कहीं भी आप लोग ये स्वीट को बना के देखिए और इसकी जो प्रेजेंटेशन है ना वो लास्ट में देखिए। आप एक नॉर्मल सी मिठाई को किस तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं वो आप देखिए, जो कि थोड़ा आई कैची हो। ओके, सो यहाँ पे दही को हमको फुल निचोड़ना है किसी भी कपड़े में डाल के, एकदम इतना निचोड़ना है कि थोड़ा भी पानी ना मिल दिखे, बिल्कुल जैसे पनीर होता है ना वैसा बनेगा ये। लास्ट में थोड़ी देर आप इसको टांग देना, मिनिमम टू आवर्स तो आपको टांगना ही है। उसके बाद कुछ ऐसा दिखेगा हमारा curd, इसको हंग curd बोलते हैं, जिसमें थोड़ी भी मात्रा में पानी नहीं होता। फिर इसमें आप थोड़ी मात्रा में इलायची मिलाइए, sugar मिलाइए, बस आपको इतना ही मिलाना है। और आपकी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स। अब इतना आए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना, ना आपका कुछ जाएगा ना मेरा। तो देखिए मॉम यहाँ पे इलायची मिला रही है, इतना भी ना मिलाना कि सिर्फ इलायची का ही फ्लेवर हो। और थोड़े से पिस्ता अच्छे से मिला लेना। I am sure guys you will definitely love it. एक बार पक्का ट्राई करना, बहुत सरल है, इवन लड़का भी बना सकता है, इतना सिंपल है ये स्वीट। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसको इतना अच्छे से मिक्स करना कि पूरी sugar पिघल जाए। और यहाँ पे हम एक स्टेप करेंगे जो कि प्रेजेंटेशन में बहुत अच्छा दिखेगा। इसको थ्री कप्स में डिवाइड करना, आपकी मर्ज़ी है। अगर मेहमानों को खिलाना है तो थोड़ा दिखाने में भी अच्छा होना चाहिए ना। ठीक है, यहाँ पे मम्मा ने ऑरेंज food colour मिलाया है, ग्रीन food colour मिलाया है और एक वाइट ही रखा है। ठीक है, उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना। Then यहाँ पे हम प्लेटिंग कर रहे हैं। ठीक है, पहले जाएगा ग्रीन कलर, आपकी मर्ज़ी, आप कौन सा भी कलर पहले डाल सकते हैं। Then जाएगा वाइट, ध्यान रखना कि ज़्यादा मिक्स ना हो, ऐसे ही लेयर बाय लेयर करते जाना, बहुत सिंपल है, आपसे हो जाएगा। हाँ, उसके बाद ऑरेंज ऐसे ही डालते जाना है। तो ये बहुत सिंपल रेसिपी हर घर में बनाई जाती है, पर थोड़ा अलग लुक में हम ऐसे दिखा सकते हैं कि हमने कुछ नया बनाया है। बस यही कोशिश थी मेरी। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। थोड़ा सा पिस्ता से हम इसको गार्निश करेंगे और थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो लीजिए, ये हमारी देखते देखते स्वीट बन गई। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसे ही प्यार देना और कमेंट करना कि आपको ये प्रेजेंटेशन कैसी लगी।